भारत सरकार से मान्यता प्राप्त जन्शिक्षन संस्थान अब पंच्रायत स्तर पर युवाओं को विभिन तरह के प्रिशिक्षन देगा ताकि युवाओं को हाथ का हुनर प्रदान कर आत निर्भर बनाया जा सके। हरिंदर वर्मा ने बताए कि जन्शिक्षन संस्थान अब युवाओं महिलाओं को पंचायतों में जाकर विभिन तरह का कोशल प्रदान करेंगे। हर पंचायत को कवर करें और पंचायत लेवल पर जाकर घर दवार पर जाकर लोगों को वोकेशनल ट्रेनिंग्स परदान करें। मीटिंग में हमारे पूरे जिले से हमारे 16 मेंबर्स हैं और ये विरियस अपने अपनी पूजीशन में अपने अपने स्थान पे एक उनरेबल पोस्टीज और एक वास्ट एक्सपिरियंस के साथ हमारे बोर्ड के साथ जुड़े हैं। मैं आशा करता हूं कि ये हम आगे जिले में जन्सिक्शन संस्थान सोलन का नाम बहुत बड़ा करेंगे और हर एक पंचायत को कवर करते हुए हर एक आदमी को रोजगार के वहतर अफसर परदान करवाएं। हमारा थोड़ा कस्टमाइज जॉब रोल हैं जन्सिक्शन संस्थान के और ये हम अभी एडियम में असिस्टेंट ड्रेस मेकर सिलाई का कोर्स होता है ये इसमें परदान कर रहे हैं कंप्यूटर की ट्रेनिंग्स दे रहे हैं और हम ब्यूटी एंड वैलने सेक्टर में काम क रहे हैं जन्सिक्शन संसान सोलन की स्थापना 2021 में हुई थी तब से लेकर हम हर वर्ष 1800 को ट्रेन करते हैं और लगबग लगबग हम 5000 लोगों को अभी तक कवर कर चुके हैं और स्वरोजार की अगर हम बात करें तो हमारे साथ से जादा लोग माइक्रो एंटरप्राइजीज एस्टेबलिस्ट करने में सफल रहे हैं जिनको जन्सिक्शन संसान सोलन की तरफ से हैंड ओल्डिंग सपोर्ट दी गई और वो अपने माइक्रो फाइनसिंग जिन्हों ने सरकार की स्कीमों का फाइदा उठाया और अपना सोरोजगार और और लोगों को भी रोजगार परदान कर रहे हैं